Hello guys, welcome to VIP trading official. आप सभी लोगों के डिमांड पर मैं एक नया वीडियो लेके आया हूं जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि ट्रेडिंग करने का बेस्ट टाइम क्या होता है। जी हां दोस्तों, आप कोई भी काम करते हो, आप ऑफिस जाते हो, आप जॉब करते हो, आप बिजनेस करते हो, पार्ट टाइम काम करते हो या whatever guys you are doing in your life, you must have the understanding the best time to do that task, because time का एक बहुत बड़ा रोल होता है हमारी लाइफ में। हम जो भी काम करते हैं उसमें गाइस टाइम का एक बहुत बड़ा खेल होता है। तो अगर आप ट्रेडिंग करते हो, आप सोचते हो कि मैं ट्रेडिंग करके पैसा बना लूंगा, लेकिन गाइस आप क्या कर रहे हो, आप एक बहुत बड़ी मिस्टेक कर रहे हो और उसकी वजह से आपको गाइस बहुत सारी प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ रही होंगी। जी हाँ, because starting में जब मैं भी करता था तो मेरे साथ भी यही प्रॉब्लम थी। बेसिकली होता क्या है, आपको पता ही नहीं है कि ट्रेडिंग का बेस्ट टाइम क्या है। तो गाइस आज इस वीडियो में जानेंगे कि बेस्ट टाइम क्या होता है, किस टाइम पे हमें ट्रेड करना चाहिए और किस टाइम पे ट्रेड करना नहीं चाहिए। तो गाइस इस वीडियो को मैं बहुत छोटा रखूंगा और गाइस टू the point आपसे बात, यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि किस टाइम पे आपको ट्रेड करना चाहिए और किस टाइम पे आपको ट्रेड नहीं करना चाहिए। तो सबसे पहले हम बात करते हैं किस टाइम पे ट्रेड करना चाहिए। गाइस देखो होता क्या है, जब भी हमारा जो ट्रेड करने का टाइम होता है वो डिपेंड करता है बहुत सारी चीजों पे। अगर मैं आपको एक शॉर्ट आंसर दूं यहाँ पे कि शायद मैं आपको एक बार में और बहुत ही इमीडिएटली मैं आपको बता दूं कि शायद इस टाइम पे ये जो ट्रेड करने का टाइम है वो सही होता है या इस टाइम पे आप प्रॉफिट बना सकते हो अगर आप ट्रेड करोगे तो, ऐसा नहीं है। आपको बहुत सारी चीजें इसके पीछे की जाननी पड़ेंगी, इसके बैकग्राउंड में थोड़ा सा जाना पड़ेगा। बेसिकली गाइस ट्रेडिंग का जो बेस्ट टाइम होता है वो स्टार्ट होता है कुछ आपके टाइम से। जी हाँ, आपको पता होना चाहिए कि आप कहां से हो, आप किस कंट्री से हो, और ये गाइस उसके बाद फिर एक अगला स्टेप आता है। तो मैं इसके लिए आपको एक बताता हूं, यहाँ पे एक वेबसाइट है जहां पे मैं आपको दिखाता हूं कि यहाँ पे कुछ वॉचेस हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो ये यूएस का टाइम है, ये लंदन का टाइम है, ये न्यू दिल्ली का टाइम है और ये हांगकांग का टाइम है। गाइस मैंने यहाँ पे इन चारों बड़ी कंट्रीज की जो कैपिटल्स हैं इनको यहाँ पे क्यों रखा हुआ है, because these are leaders in the market. जब भी हम कहीं पे भी किसी भी मार्केट में ट्रेड करते हैं, चाहे वो हमारा स्टॉक्स हो या हमारा ऑप्शन ट्रेडिंग हो या हमारा डे ट्रेडिंग हो या कोई भी तरह की ट्रेडिंग हम करते हैं, because होता क्या है, ट्रेडिंग का बेस्ट टाइम पता करने के लिए हमें सबसे पहले जरूरत पड़ेगी मार्केट की। तो हमें मार्केट जानना जरूरी है। हमने एक बार मार्केट जान लिया, उसके बाद में हमें पता होना चाहिए अपनी कंट्री, अपनी लोकेशन। तो अगर आप इंडिया से हो, अगर आप पाकिस्तान से हो, चाइना से हो, जापान से हो, लंदन से हो, बांग्लादेश से हो और नेपाल से हो, किसी भी कंट्री से हो, you must have proper understanding of your time zone. तो आपको पता होना चाहिए कि भाई आपका जो जीएमटी है वो कितना है, आपका आईएसटी है, जीएसटी है, क्या है, है ना। आपको एक आपका लोकल टाइमिंग आपको पता होना चाहिए। तो जब आपको अपना लोकल टाइम पता रहेगा तो आप क्या कर सकते हो, आप अपने लोकल टाइम को जो ग्लोबल मार्केट है उस ग्लोबल मार्केट से मैच करा पाओ। क्योंकि थोड़ा सा आपको यहाँ पे एक डाउट क्रिएट होगा कि यार कैसे मैच कराना होगा, क्या होगा। तो मैं सारी की सारी चीजें क्लियर करूंगा। वीडियो को अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो यार वीडियो को लाइक जरूर करो। आप सभी लोगों से मुझे मोटिवेशन मिलता है और मैं उसी के बेसिस पे फिर नया नया कंटेंट आप सभी लोगों के लिए लेकर आता हूँ। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और बेल आइकन को जरूर प्रेस करना। तो मैं बता रहा हूँ गाइज आपको, सबसे पहले आपको जानना है आपकी कंट्री कौन सी है। मान के चलो आप न्यू दिल्ली से हो, मान के चलो आप किसी अदर कंट्री से हो, आपको पहले अपना टाइम पता होना चाहिए। तो आपको सबसे पहले तो अपना टाइम जानना है। इसके बाद देखो होता क्या है गाइस कि आपको जब अपना टाइम पता चल गया, उसके बाद आप मार्केट को पता करोगे कि आप जो ट्रेड कर रहे हो वो किस मार्केट में कर रहे हो। आप quotex में ट्रेड कर रहे हो, आप Olymp Trade के प्लेटफॉर्म पे ट्रेड कर रहे हो, आप पॉकेट ऑप्शन पे कर रहे हो, तो ये तो प्लेटफॉर्म है। लेकिन इसके अलावा भी कुछ चीजें होती हैं मार्केट। जैसे मार्केट में क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि मार्केट को जानना बहुत जरूरी है। आप ऑप्शन ट्रेडिंग कर रहे हो, बाइनरी ट्रेडिंग कर रहे हो, ट्रेड ट्रेडिंग कर रहे हो, या फिर आप स्टॉक्स कर रहे हो, जो भी जिस भी तरीके की ट्रेडिंग आप कर रहे हो, आपको पता होना चाहिए कि उसकी मार्केट कौन सी है। मतलब आपको ट्रेडिंग का टाइप पता होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप आंखें बंद करके कहीं भी, भी ट्रेड करोगे और वो आप विन कर जाओगे और वहां से पैसा बना लोगे। नहीं, आपको एक प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए आपके मार्केट की और आपके टाइम की। तो जब आपको टाइम पता चल गया, जब आपको मार्केट पता चल गई, तो अब हम समझेंगे यहाँ पे कि जो बेस्ट टाइम है वो कैसे पता होगा। लाइफ में किसी भी काम को ले लो, किसी भी टाइप के काम को ले लो आप, ठीक है, उसका एक प्रॉपर टाइम होता है। जैसे आप देखोगे कि इंडिया के अंदर बहुत ज्यादा जितने भी ऑफिस हैं उनका जो एक नॉर्मल जो डिफॉल्ट टाइम है वो कितना है, टेन ए एम, मतलब सुबह के दस बजे ऑफिस खोलते हैं मोस्टली। तो ऐसे ही आपको ये पता करना पड़ेगा कि न्यूयॉर्क में ऑफिस कितने बजे खुलते हैं, लंदन में ऑफिस कितने बजे खुलते हैं, हांगकांग में ऑफिस कितने बजे खुलते हैं। ऑब्वियसली गाइस इंडिया में जैसे दस बजे खुलते हैं वहां पे भी उनका भी सेम ही टाइम रहता है, वहां के हिसाब से भी वो दस बजे ही खुलेंगे। लेकिन यहाँ पे एक डिफरेंस है, जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में बोला था एक डाउट आपको क्रिएट होगा, यहाँ पे एक डिफरेंस है। तो डिफरेंस के हिसाब से मैंने एक गाइस यहाँ पे एक दूसरा ये एक विंडो है ये ओपन किया हुआ है। तो यहाँ पे आप देखोगे, जैसे मान के चलो ये मैंने कुछ कैपिटल्स यहाँ पे सेलेक्ट करी हुई हैं और ये कंट्रीज यहाँ आ रही हैं, ठीक है। तो अगर आप अभी इंडिया के टाइम को देखोगे तो इंडिया का टाइम अभी क्या हो रहा है, मतलब जहां पे प्लस लिखा हुआ है उनसे हम आगे हैं और जहां पे माइनस लिखा हुआ है उनसे हम पीछे हैं। ये एक सिंपल सा फंडा है। तो सबसे पहले आपको जानना होगा कि भाई कंट्री कौन सी है, आपको जानना होगा आपकी मार्केट कौन सी है, और आपको ये जानना होगा कि आप किस तरीके की मार्केट में ट्रेडिंग करना चाह रहे हो। तो अगर मैं मुद्दे की बात पे आऊं, जहां पे मैं आपको बता सकूं कि भाई जब हम ऑप्शन ट्रेडिंग करते हैं, लेकिन यहां पे मैं बात कर रहा हूं कि जैसे quotex की हम बात करते हैं, quotex प्लेटफॉर्म पर या फिर Olymp Trade के प्लेटफॉर्म पर या पॉकेट ऑप्शन के प्लेटफॉर्म पर, जितने भी इस तरीके के प्लेटफॉर्म्स हैं, इन प्लेटफॉर्म्स पर भी कुछ एक ऐसी चीज है जिसको अगर आप ध्यान में रखोगे, उसको ध्यान में रख के अगर आप ट्रेड लोगे तो आपका जो ट्रेड है वो गाइस ज्यादातर ज्यादातर केसेस में प्रॉफिट में जाएगा। उसके पीछे एक लॉजिक है, वो ये है कि मार्केट आपकी अवेलेबल होनी चाहिए। ऐसा तो नहीं है कि आप सुबह के साढ़े सात बजे ही ट्रेड ले रहे हो, आप ऐसा तो नहीं है कि सुबह के नौ बजे ट्रेड लेना आपने शुरू कर दिया। इवन मार्केट खुलते खुलते जो मार्केट का खुलने का टाइम है वो जैसे दो बजे खुलेगी, क्योंकि ग्लोबल मार्केट है ये, कोई आपका लोकल, आपके गली का, आपके शहर का, आपके मोहल्ले का कोई मार्केट नहीं है जो आप जब चाहोगे तब खोल दोगे, right, because this is global market. तो आपको जो ग्लोबल का स्टैंडर्ड है वो फॉलो करना पड़ेगा। इसलिए जो सबसे बेस्ट टाइम होता है वो डिपेंड करता है आपके एक छोटे से फंडामेंटल के ऊपर। तो वो फंडामेंटल क्या है वो मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ। गाइस देखो, सबसे पहले आपको जानना होगा कि आपके पास अवेलेबल टाइम क्या है। जैसे मान के चलो आप नौ बजे फ्री होते हो, आप दस बजे फ्री होते हो, आप ग्यारह बजे फ्री होते हो। इसका मतलब ये तो नहीं है कि उस टाइम पे मार्केट अच्छा चल रहा होगा, राइट? Because होता क्या है, हम हमेशा सामने वाले को ये नहीं देखते कि यार क्या वो अभी उस कंडीशन में है या नहीं है, हम अपने हिसाब से ट्रेड करने की कोशिश करते हैं। तो अगर आप सुबह के सात बजे ट्रेड कर रहे हो, सुबह के नौ बजे ट्रेड कर रहे हो, सुबह के इवन दस बजे भी ट्रेड कर रहे हो, guys you are not going to be make the profit, to be honest आप प्रॉफिट वहां से नहीं बना, बहुत रेयर केस में आप प्रॉफिट बना पाओ। तो अब आप कहोगे कि सर मैं ग्यारह बजे ट्रेड ले लेता हूं, मैं बारह बजे ट्रेड ले लेता हूं, मैं दो बजे ट्रेड ले लेता हूं, मैं एक बजे ट्रेड ले। गाइस देखो ये पूरा का पूरा एक झोल है, क्योंकि यहाँ पे आपको सबसे ज्यादा जरूरी है आपको मार्केट को समझना पड़ेगा। मार्केट में क्या समझना है, मार्केट में क्या देखना है, जिसके बेसिस पे आप पता कर पाओगे कि भाई बेस्ट टाइम क्या है। देखो बेस्ट टाइम जो डिपेंड करता है, जैसा कि मैंने आपको बोला, ठीक है, ये आपकी मार्केट है, तो आप, आपने पता कर लिया कि भाई मैं ऑप्शन ट्रेडिंग करता हूं। दूसरा गाइस आपने अपना टाइम फाइंड आउट करना है। आपको अगर सुबह के नौ बजे टाइम मिलता है तो क्या इसका मतलब यह है कि आप नौ बजे ट्रेड ले पाओगे और आप नौ बजे ट्रेड करोगे तो आप प्रॉफिट बना लोगे? नहीं, मोस्टली लोग ऐसा ही करते हैं और वही मिस्टेक आप भी कर रहे हो। मैंने बहुत मिस्टेक करी है गाइस, तो मेरे एक्सपीरियंस के बेसिस में मैं आपको यहाँ पे गाइड कर रहा हूँ। बेसिकली होता क्या है, मान के चलो किसी का ऑफिस दस बजे है, ठीक है, अगर किसी का ऑफिस दस बजे, कोई एक बंदा है जिसका ऑफिस दस बजे है जाने का और वो ऑफिस पहुंच गया, या मान के चलो ऑफिस के पास में ही रहता है, अब वो नाइन थर्टी पे भी फ्री हो गया, ठीक है, वो क्या हुआ, वो नाइन थर्टी पे फ्री हो गया। वो क्या सोचेगा कि यार अभी हाफ एन आवर मैं क्या करता हूं, मैं कुछ ट्रेड ले लेता हूं और प्रॉफिट बन जाएगा मेरा। यहाँ पे सबसे बड़ी मिस्टेक गाइस यही करते हैं लोग, उसको पता है क्योंकि वो अपने हिसाब से कर रहा है, वो मार्केट के हिसाब से ट्रेड नहीं कर रहा, वो अपने हिसाब से कर रहा है। उसको पता है कि मेरे पास अभी थर्टी मिनट्स हैं और थर्टी मिनट्स में मैं क्या करूंगा, मैं यहाँ पे ट्रेड लूंगा और मैं विन कर जाऊंगा, मेरे को यहाँ पे प्रॉफिट हो जाएगा। और वो गाइज यहाँ पे क्या करेगा, वो लॉस कर देगा, पूरा दिन उसका खराब। मेरे साथ गाइज कई बार ऐसा हुआ, ठीक है। तो इसके बेसिस पे मैं आपको अभी बताऊंगा कि कब आपको ट्रेड लेना चाहिए। गाइज सबसे पहले, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि मॉर्निंग के टाइम में, जैसे सुबह के, क्योंकि इंडियंस में बहुत ज़्यादा ये होता है कि हम लोग सुबह जल्दी उठ जाते हैं, लाइक, लाइक पाँच बजे, छः बजे, सात बजे, सुबह के पाँच बजे से गाइस, सुबह के पाँच बजे से और गाइस आपको लगभग लगभग साढ़े ग्यारह बजे तक कोई भी ट्रेड नहीं लेनी। ये आप दिमाग में बिठा लो। अगर आप सुबह के पाँच बजे से साढ़े ग्यारह बजे अगर आप कोई भी ट्रेड लेते हो तो उसमें जो एक्यूरेसी है ना वो आप इतनी नहीं निकाल पाओगे, because इसके पीछे, क्योंकि आप क्या कर रहे हो, आप तो भाई आपके पास एक प्लेटफॉर्म है, आपके पास अपना मोबाइल है या आपका लैपटॉप है, और आपके पास आपका जो भी बजट है एक्स वाई जेड, उस, उस बजट पे आप ट्रेड पुट कर रहे हो। लेकिन उसके पीछे जो चल रहा है उसको गाइस समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि ये ग्लोबल मार्केट है, ठीक है। मार्केट में जब सप्लाई नहीं होगी, मार्केट में जब डिमांड नहीं होगी और आप जबरदस्ती से ट्रेड करोगे, उससे एक्यूरेसी नहीं निकल के आएगी और जो हमारी गाइस जो एक्सपेक्टेशंस हैं वो पूरी नहीं हो पाएंगे। तो इसलिए सुबह के साढ़े सात बजे से साढ़े ग्यारह बजे तक आपको ट्रेड नहीं लेना है। कोई भी ट्रेड लेना है तो गाइस साढ़े ग्यारह बजे, इवन आप ग्यारह बजे से भी शुरू कर सकते हो, that is not a problem, क्योंकि हाफ एन आवर का जो टाइम है वो आपको एटलीस्ट रखना चाहिए। तो ग्यारह बजे से, ग्यारह बजे से आप अपना ट्रेड शुरू करोगे, ग्यारह बजे से गाइस आप अपना ट्रेड शुरू करोगे तो अब आगे की बात आती है कि यार ग्यारह बजे से हम कितने बजे तक, मतलब दोपहर में, शाम तक, रात तक क्या कर सकते हैं कंटिन्यूसली? नो। आपको क्या करना है, ग्यारह बजे अगर आपने ट्रेडिंग शुरू करी है आप उसको मैक्स टू मैक्स गाइस 1:30 तक निपटा लो, 11 बजे से 1:30 बजे तक। 11 बजे से, मैं अगेन दोबारा से बोल रहा हूँ, 11 बजे से 1:30 बजे तक आपको ट्रेडिंग कर लेनी है अगर आपको करना है तो। अब ये बात एक अलग है, जैसे कुछ लोग जॉब करते हैं, कुछ लोग ऑफिस में रहते हैं, तो उनको भाई टाइम मिलेगा 1:30 पे, ठीक है, और वो 1:30 पे ट्रेड लेंगे, 1:30 से या 2 ओ क्लॉक के बीच में ट्रेड लेंगे, उनका ट्रेड का एक्यूरेसी नहीं निकल के आ पाएगा। तो इसलिए मैंने आपको पहले ही बोला कि ये ट्रेडिंग आपके हिसाब से नहीं चलने वाली है, आपको मार्केट के हिसाब से चलना पड़ेगा, आपको जो ग्लोबल स्टैंडर्ड है उसको फॉलो करना पड़ेगा। सो मेक श्योर कि जब भी आप मॉर्निंग के टाइम में जो पहला वाला सेशन आप अटेंड करो वो 11 बजे से लेकर 1:30 बजे के बीच में अटेंड करो। यहाँ पे बहुत ज़्यादा चांसेस होता है क्योंकि मार्केट एक खुलने से पहले, जैसे वो ऐसा होता है ना कि जब, अ, मार्केट खुलता है, मार्केट के खुलने से थोड़ा सा पहले एक बहुत सही टाइम होता है, आप ट्रेड ले सकते हो और आप बहुत अच्छा प्रॉफिट बना सकते हो अगर आपको थोड़ी बहुत भी अंडरस्टैंडिंग है मार्केट की तो। सेकंड ऑप्शन आता है गाइस कि जब हम शाम को ट्रेड करते हैं, बिकॉज बहुत सारे लोगों का आपने देखा होगा कि जब आप मेरे साथ ट्रेड करते हो तो मैं भी आपको गाइस बताता रहता हूँ कि भाई कब ट्रेड लेनी है, कब ट्रेड नहीं लेनी है, है ना। और पब्लिक ग्रुप में मैं सिग्नल देता हूँ, अगर जैसे अगर आपने ये ग्रुप नहीं ज्वाइन किया है तो इस ग्रुप को ज्वाइन कर लो, क्योंकि यहाँ पे बहुत एक्यूरेट गाइस जिनको हम बोलते हैं क्वालिटी के सिग्नल्स में गाइस आपको यहाँ पे प्रोवाइड कराता हूँ, ठीक है। ये है Quotex वीआईपी सिग्नल ग्रुप, तो इस ग्रुप को आप ज्वाइन कर लो, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और यहाँ पे बहुत क्वालिटी की कंटेंट भी मैं डालता रहता हूँ। तो अगर आप मेरा जो नॉर्मल टाइम भी देखोगे, यहाँ पे मैं अपना जो मेरा नॉर्मल टाइम है वो 12 बजे का है, मतलब 12 बजे मैं पहला सिग्नल देता हूँ, पहला सेशन अटेंड करता हूँ। उसके बाद में गाइस जो इवनिंग का सेशन है मैं 8:30 लेता हूँ। तो आप में से बहुत सारे लोग ऐसा बोलेंगे कि सर क्या सभी लोगों के लिए एट थर्टी, अ, पे, 8:30 पर ही, अ, सेशन को अटेंड करना चाहिए या ट्रेड लेना चाहिए? मैं बोलूँगा नहीं, ये मैंने अपने हिसाब से इसको रखा हुआ है। लेकिन जो इवनिंग में सबसे बेस्ट जो टाइम होता है गाइस वो होता है आपका 5 बजे से लेके, आप 5 बजे से ट्रेडिंग करना शुरू कर सकते हो, 5 बजे से 9 बजे के बीच में। ये 4 घंटे गाइस आपको मिलते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट हैं, यहाँ पे आप अपना प्रॉफिट बना सकते हो। अब इसमें एक कंडीशन है जो एक्सेप्शनल केस है, वो ये है कि अगर इस बीच में कोई एक नया अपडेट आया है, कोई नई न्यूज़ आई है, है ना, तो उस केस में आपको क्या करना है, उस केस में उस पर्टिकुलर असेट को छोड़ देना है। ऐसा नहीं कि आपको ट्रेड करना ही नहीं है, आप उस पर्टिकुलर असेट को छोड़ सकते हो। जैसे मैं अगर आपको बताऊं यहाँ पे जे, अ, जैसे ये है जीबीपी यूएसडी, मान के चलो जीबीपी यूएसडी पे एक बहुत बड़ा इंपैक्ट आ गया, कोई एक बहुत बड़ी न्यूज़ आ गई इसके ऊपर, ठीक है, तो इस पे क्या करना है आपको, चाहे तो जीबीपी हो या यूएसडी हो, अगर जीबीपी यूएसडी पे कोई भी एक बड़ा अपडेट आया है तो आप क्या करोगे, जीबीपी की जितने भी पेयर्स हैं और यूएसडी के जितने भी पेयर्स हैं ये सारे के सारे आपको छोड़ देने हैं, बाकी की असेट में आप ट्रेड कर सकते हो 5 टू 9, मतलब 5 बजे से 9 बजे के बीच, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट आपको पता होना चाहिए। और गाइस अगर आपको इससे भी अच्छी एक्यूरेसी निकालनी है, अगर आपको लग रहा है कि नहीं यार मैं इस टाइम पे ट्रेड तो नहीं कर पाऊंगा, ये मेरे लिए टाइम नहीं है, तो सबसे अच्छी बात आपको बताऊं, आपने देखा होगा जितने भी प्रो ट्रेडर्स हैं दिन में गाइस इनएक्टिव रहते हैं। क्यों? उसका रीज़न है क्योंकि रात में उनके पास टाइम होता है ट्रेड लेने का। रात में गाइस जो मार्केट होती है वो एक ग्लोबल मार्केट होती है। तो ग्लोबल मार्केट में पैसा बनाने के लिए आपको क्या चाहिए? आपको एनालिसिस चाहिए। तो एनालिसिस इन लोगों को आती है। भाई एक बात बताओ, आपको मार्केट को एनालाइज करना आता है, प्लस ग्लोबल मार्केट खुली हुई है, तो जब आप ग्लोबल मार्केट में होते हो और आपको एनालिसिस पहले से ही आ रही होती है तो आप यहाँ पे पैसा बना सकते हो बड़े आसान तरीके से। तो अगर मैं बात करूँ रात में क्या टाइम होना चाहिए, तो गाइस रात में आप max to max two o'clock, मतलब सुबह के दो बजे तक आप पैसा यहाँ पे बना सकते हो। जो सुबह के दो बजे तक है आप यहाँ पे ट्रेड ले सकते हो। तो अब नौ बजे से दो बजे तक नहीं, आपको गाइस यहाँ पे जो थोड़ा सा एक ब्रेक लेना पड़ेगा, मतलब साढ़े दस बजे से आप रात के स्टार्ट कर सकते हो, रात के साढ़े दस बजे से, और गाइस रात के दो बजे तक आप ट्रेड ले सकते हो। ये बहुत बढ़िया टाइम होता है रात में ट्रेड करने का। दूसरी बात एक और होती है कि यहाँ पे जब आप दिन में ट्रेड करते हो आपके पास बहुत सारे काम होते हैं, आपको ऑफिस भी जाना है, आपके, आपके पास फ़ोन भी आ रहे होंगे किसी न किसी के, आपके पास कोई मैसेज भी आ रहा होगा और आपके पास और भी टेंशन होंगी। लेकिन रात में क्या होता है, आपका माइंड एकदम शांत होता है, आप जो भी काम करते हो फुल्ली फोकस होकर करते हो। तो अगर आप मार्केट को भी एनालाइज कर रहे हो, मान के चलो आप यहाँ पे देखो मार्केट को अगर आप एनालाइज कर रहे हो तो आपको पता चलता है भाई कि मार्केट कितने आसान तरीके से चल रहा है। मैंने गाइस बहुत सारी वीडियोस बनाई हैं VIP trading official चैनल पर। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करो, क्योंकि यहाँ पे मैं बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप सभी लोगों के लिए लेके आता रहता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे आपको रात में ट्रेड करने से क्या फ़ायदा होगा, रात में एक तो आपकी मार्केट नॉर्मल चलेगी, मतलब अगर आपको दिखा कि भाई अप ट्रेंड है तो अप ट्रेंड है, आंखें बंद करके बस लगाते चलो, लेकिन आपको एनालिसिस आनी चाहिए। तो एनालिसिस के लिए आप क्या कर सकते हो, VIP trading official का जो चैनल है इसको ज्वाइन कर लो, और गाइस टेलीग्राम पर भी आप मुझे ज्वाइन कर सकते हो जहां पे मैं क्वालिटी के सिग्नल्स देता हूं। ठीक है, सो आई होप कि गाइस आपका ये जो डाउट है ये क्लियर हो गया होगा, और यहाँ पे मैंने पूरी तरह से क्लियर कर दिया है कि आपको जो ट्रेड लेना है वो कब लेना है। गाइस फिर से मैं आपको बता दूं, अगर आपको ट्रेडिंग में पैसा बनाना है तो प्लीज़ जो मैंने टाइम बताया है इसी टाइम पे अगर आप ट्रेड लोगे, आप डेफिनेटली गाइस ट्राई करके देखिए, बहुत अच्छे आपको रिजल्ट्स मिलेंगे। Thank you so much, bye bye and take care.